जिंक ने क्या दिया जिंक सॉलिड ने जेडेंड टू पॉजिटिव दिया दो एलेक्टरॉन ठीक है सिंपल सी बात है इसको मैंने एनोड का डाटा बोला इसको मैंने कैथोर बोल दिया सिंपल अभी हम पढ़के याँ यह सेल अगर तु इसकी ओवरॉल सेल रेक्षन लिखने चले तो तू कहेगा इलेक्टरों से लेक्टरों गया सिंपल तेरे पास क्या जिंक सॉलिड आया पापर टू पलास आया डिविंग के जेड दिव पॉजिटिव आया पलस के कॉपर सॉलिड आया सिंपल बाई addition ऐसे करना है electron से electron कड़ जाएगा सिंपल जो left hand side में वह agitated आ गया जो right hand side में वह agitated आ गया ठीक है अब मैं कह रहा हूं कि ध्यान रखना मैं इस इस बासे में क्या बताना चाहता हूं इस बासे में यह बताना चाहता हूं कि अगर कोई भी cell full cell होगा उसकी cell reaction में electron नहीं आए ठीक है दूसरी बात अगर तू इसका representation करने चले तो क्या होगी simple अभी बार बार करके बताईए मैंने salt bridge लगाया copper to positive to copper गया ये तिरे पास दो identification है किसी भी full cell की electron नहीं आएंगे और cell representation में दोनों compartment होंगे anode भी और cathode भी ठीक है भाई अब आप कहेंगे आपने ये बात जोड़ी क्यों यहाँ पे इसी point को जोड़ता हूँ रहे सुनना सुनना इसी बात को जोड़ता हूँ रहे देख भाई मैं एक question order देता हूँ मैं कहता हूँ तेरे से कि तुझे एक e naught given है cu positive to cu positive to cu positive जिसकी value कुछ भी x है और मैं तुझे एक question order देता हूँ मैं पूरा data दे रहा हूँ इस question में और मैं कहरा हूँ कि तेरे पास एक और data है cu से cu positive जिसकी value y है और अब मैं तुझे पूछता हूँ कि तु मुझे data बता e naught cu2 positive to cu बता दे निकाल के देते हूँ वी वी आई important सवाल है last concept is lecture का last concept ठीक है भई देख अगर तुझे इस हिसाब से देखे तो तु कहेगा यहाँ पे कि यार अगर मैं सर के basis से चलूँ तो मुझे तुने हाँ वै cathode और inaudy सहुझ में नहीं आ रहा simple तुझे क्या लेखना है तुझे पता है कि copper two positive है अगर यह एक electron खाएगा सुनना भई एक electron खाएगा तो copper plus में जाएगा रहे दूसरा तेरे पास क्या है copper था copper जब एक electron निकालेगा तब copper plus में जाएगा ठीक है भई बासमजमारी नहीं आरी और अब तुझे पूछा क्या है अब तुझे पूछा है copper पलस्टू टू copper इसका मतलब जब copper two positive दो electron खाएगा तो किस में जाएगा रहे copper solid में जाएगा बासमजमारी है अब पैसली जबात है यह तेरे पास क्या है यह तेरे पास है अब की बार overall cell reaction और अब तुझे न एनौड पता है न कैथोड पता है तो simple कुछ नहीं पता तो reaction जोड़ दे अब अगर तुझे जोड़ने चले तो तुझे बनाना क्या है तुझे तो overall cell reaction बनानी है न बासमजमारी नहीं आरी और overall cell reaction तभी बन सकती है जब तू इस copper positive से copper positive को काटे इसका मतलब क्या होगा अगर तुझे इस reaction को उल्टा लेके तो क्या हो जाएगी cu positive एक electron खाएगा copper solid में जाएगा और अब तेरे पास जो इसका data क्या था x था इसका y था अब यह क्या बन गया minus y इसका मतलब यह होगा अब तेरे पास क्या हो जाएगी simple जब थूशका addition करेगा जब तूशका addition करेगा तो simple तेरे मैं इसको अगली slide बन लेगी चलता हूँ देखना देखना simple तेरे पास क्या data बन गया एक तो तेरे पास क्या था cu था उस CU का केस में क्या था? CU positive से CU था. और अब तुझे पता ये है, मैंने जो दुबारा में जो reaction चलाई है, वो यहां से चलाई है. और तुझे data किसका चाहिए था? E not CU2 positive से CU का data चाहिए था. ये तरह पास क्या है? Overall cell reaction थी. तो जब तुझे उस reaction को solve करेगा, तो तुझे यहां से पता चल जाएगा. बशिए C2 positive, एक electron खाया, CU solid बनाया था. और अब तुझे अगर इसको represent करने चले तो तुझा कहेगा? CU positive, CU positive बनाया रहे हैं. अब तुझे नहीं है ये. ठीक है ना? ये तुझे पास क्या है? CU positive है. और अब यहां पर क्या है? CU positive है. एक electron खायेगा, तो CU solid में जाएगा. अब तुझे अब तुझे अबराल cell reaction निकालने चले, तो इस CU से तो ये CU कड जाएगा. लेकिन तुझे पास ओवराल cell reaction क्या निकल क्या आई? copper solid निकल क्या आई. ये क्या है तुझे तुझे पास? ओवराल cell reaction है. ठीक है ना? अब में तो अब आप कहोगे, कि भाईया, E naught में यहां पर E naught का लूँ, Cathode का लूँ, किस का लूँ, कैसे इसको solve करूं? और ऐसे सवाल पेपर में मिलते हैं? मिलते हैं से सवाल. अब इस केस में तुम्हें क्या ध्यान रखना है, तो इस केस में ये ध्यान रखना है, कि full cell की सर्फ दो ये identification थी, क्या? ओवराल cell reaction में electron नहीं आएंगे. इसका मतलब ये full cell तो नहीं है रे. दूसरी बात, cell representation मुझे अब की बार given नहीं है, और अगर given नहीं है, full तो नहीं है, मुझे क्या है? या तो किसी के, सर्फ एक ही data मुझे given है. तो ऐसी cell, ध्यान रखना, ऐसी cell, जिनकी overall cell reaction में electron आएं, और जिनमें एक ही, एक ही compartment का data given हूँ, एक ही compartment का data given हूँ, ऐसी cell जानी जाती हैं, half cells के नाम से. और अभी आगे हम चर्चा भी करेंगे, type of half cells की, half cells की चर्चा भी करेंगे, और तब मैं नरष्ट apply करना आपको सिखाऊंगा, तो जिसकी overall cell reaction में electron आएं, और ये की compartment का data given हो, उसे half cells कहते हैं, और अब paper मुस्थे सवाल क्या पूछा है, E-not calculation का.